जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षकों का ट्रांसफ़र पोस्टिंग को लेकर। चाहे आप सक्षमता पास शिक्षक हों या बीपीएससी पास शिक्षक हों, आपके लिए काफ़ी अच्छा खबर है ये और इंतज़ार जो है फाइनली अब ख़त्म होगा। सात नवंबर से शिक्षकों की शुरू होगी ट्रांसफ़र पोस्टिंग प्रक्रिया। तो देखेंगे कब लास्ट डेट है, कब अप्लाई कर सकते हैं और किस तरह से आपको ऑप्शन मिलेगा पंचायत चूज़ करने का। देखिए, मैं चाहूँगा कि वीडियो को आप पूरा देखिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। न्यूज़ एटीन की खबर पर लगी है मुहर। सक्षमता पास और बीपीएससी शिक्षकों का इंतजार होगा खत्म। काफ़ी लंबे इंतजार के बाद फाइनली अब वो दिन आ चुका है जब शिक्षकों का जो है ट्रांसफ़र हो सकेगा। सात नवंबर से शिक्षकों की शुरू होगी ट्रांसफ़र पोस्टिंग प्रक्रिया। अप्लाई के लिए मिलेगा पंद्रह दिन, यानी कि टोटल जो है पंद्रह दिन मिलेगा। काफ़ी होता है अप्लाई करने के लिए। जो बीस नवंबर से पहले अप्लाई प्रक्रिया शुरू, प्रक्रिया जो होगी खत्म हो जाएगा, यानी कि जो है सात नवंबर से लेकर आपको जो है बीस नवंबर तक जो है मिलेगा मौका कि आप इसको अप्लाई कीजिए। और लास्ट डेट कब है? बीस नवंबर तक है। अगर आप बीस नवंबर तक अप्लाई नहीं कर सकते हैं तो फिर से आपको मौका मिलेगा, ऐसा नहीं है कि ये आ, मौका नहीं मिलेगा। इकतीस दिसंबर तक ट्रांसफ़र पोस्टिंग प्रक्रिया होगी पूरी। अब ये जो बीस नवंबर तक अप्लाई का जो लास्ट डेट रखा है, उसके बाद जो है यहाँ पे आयोग विभाग जो है काम करना शुरू करेगा। उसके बाद जो है देखा जाएगा कि किसको किस ज़िले में रखना है, कहाँ पे किसको देने से ज़्यादा सुविधा हो सकता है, जो भी आप लोग जो ऑप्शन चूज़ कीजिएगा उसके हिसाब से, ठीक है। इकतीस दिसंबर तक ट्रांसफ़र पोस्टिंग प्रक्रिया हो जाएगा पूरा। उसके बाद जो है एक जनवरी से सभी शिक्षक नए स्कूलों में देंगे योगदान। तो फाइनली जो है दो हज़ार पच्चीस एक जनवरी को जो है बीपीएससी पास और सक्षमता पास शिक्षक जो है नए स्कूल में योगदान देंगे। तो काफ़ी अच्छी खबर है। अब फाइनली जो है दो महीने का इंतजार है। उसके बाद जो है अपने आसपास जो है जहाँ भी अपना मन चाहा जिला हो, मन चाहा पंचायत हो, वहाँ पर आपको मिल सकता है। बीपीएससी के नए पुराने नए पुराने सक्षमता पास शिक्षक एक साथ अप्लाई करेंगे, यानी कि सभी को एक ही साथ अप्लाई करना है। ट्रांसफ़र पोस्टिंग के सॉफ्टवेयर का ट्रायल शुरू होगा, ठीक है, शुरू हो चुका है। जो भी वो सॉफ्टवेयर बना है उसको देखा जा रहा है। दिव्यांग असाध्य रोग से ग्रसित की अपनी पंचायत में होगी पोस्टिंग। मतलब अगर कोई दिव्यांग है, कोई असाध्य रोग से ग्रसित है, ठीक है, जिसका उम्र भी हो चुका है, जो रिटायरमेंट के बहुत करीब है, तो ऐसे लोगों को जो है एकदम अपने पंचायत में ही पोस्टिंग मिलेगा। महिला को अप्लाई के लिए दस पंचायत को मिलेगा ऑप्शन, ठीक है। वहीं पे बात करते हैं पुरुष को अप्लाई के लिए दस अनुमंडल का मिलेगा ऑप्शन। यहाँ देखिए महिला को क्या है दस पंचायत का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आसपास का जो भी होता है वहाँ के लिए मिलेगा। और पुरुष को क्या है अनुमंडल दिया जाएगा, दस अनुमंडल का ऑप्शन मिलेगा। तो पुरुष को जो है कम ही चांस है कि अपने आसपास का जो स्कूल मिल सके, काफ़ी थोड़ा सा दूर ही जाना पड़ेगा। सक्षमता टू की पोस्टिंग के लिए अलग से लिए जाएंगे आवेदन। तो जो लोग अभी सक्षमता टू का एग्ज़ाम दिए थे, जो कि क्वालिफाई किए हैं, तो उसके लिए जो है उसके बाद में फिर से पुनः मौका मिलेगा उनको या आपका आ, मतलब कि अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले आपको जो है बीपीएससी शिक्षक को, जो पुराने शिक्षक हैं, जो सक्षमता पास है, उसको मिलेगा मौका, सक्षमता टू को बाद में मिलेगा मौका। तो अच्छी खबर है। देखिए महिलाओं के लिए क्या है कि काफ़ी अब अच्छा हो चुका है, उनके आसपास जो भी मनचाहा पंचायत है वहाँ मिलेगा, ठीक है। तो उनको आने जाने में सुविधा होगा, जो दिव्यांग लोग हैं उनको भी आने जाने में सुविधा होगा। अब देखना होगा कि क्या इस पर जो है अब ज़्यादा दिन नहीं है, देखिए दो नवंबर है आज, उसके बाद आपको जो है आज से पाँच दिनों के बाद अभी ट्रायल चल रहा है सॉफ्टवेयर का, पाँच दिनों के बाद यानी कि सात नवंबर से जो है अप्लाई करने का मिल जाएगा ऑप्शन, ठीक है। बीस नवंबर तक अप्लाई कीजिएगा, उसके बाद क्या होगा, इकतीस दिसंबर तक इसमें जो है विभाग काम करेगा और फाइनली जो है एक जनवरी से नया स्कूल मिल जाएगा। तो अच्छी खबर है, काफ़ी अच्छी खबर है। अब दो महीने का इंतज़ार करना है और जिस दिन से स्कूल आपको मिलेगा उसी दिन से जो है आपका सारा कुछ जो है शुरू हो चुकेगा, मतलब कि जो भी आपका बनता है, ठीक है। जैसे कि राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा, मिलने के बाद जो भी आपका वेतन में जो भी इंक्रीमेंट होता है, जो भी अपडेशन होगा, सब चीज़ उसमें लग चुका होगा। तो अच्छी खबर है। मैं चाहूँगा कि वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। God bless you all.